स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास चार में आज हम लोग पढ़ेंगे गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र का निगमन। तो गतिमान आवेश का मतलब यह हो गया कि जो आवेश है वह गति कर रहा है, तो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र क्या बनता है आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पर पहले एक जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक चालक तार है और इसकी जो दूरी है यहाँ से लेकर के यहाँ तक यह क्या है, आर है। क्या है, आर है। और यहाँ पर जो है आवेश इसमें क्या है, प्लस क्यू आवेश है और भी वेग से क्या है, गतिमान है। और यहाँ कोण क्या बना है, थीटा कोण बना है। और इसमें उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बी है। तो, तो इतना जो है यहाँ पर पहले माना में लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिख लेंगे माना, माना प्लस क्यू आवेश, आवेश क्या है, प्लस क्यू आवेश, आवेश भी वेग से, किस वेग से, भी वेग से, से क्या है, गतिमान है, भी वेग से गतिमान, गतिमान है, मान है। यह आवेश, यह आवेश, यह आवेश वैद्युत धारा के, यह आवेश जो है वैद्युत धारा के समतुल्य होता है। वैद्युत धारा के क्या है, समतुल्य होता है, होता है। इतना पहले जो है माना में पहले नोट कर लेंगे कि माना जो है प्लस क्यू आवेश है, भी वेग से गतिमान है और यह आवेश जो है वैद्युत धारा के क्या है, समतुल्य होता है। इतना नोट करने के बाद से अब यहाँ लिखेंगे कि हम लोग जानते हैं बायो-सेवर्ट का नियम। तो यहाँ लिख लेंगे we know that, we know that का मतलब हम जानते हैं बायो-सेवर्ट का नियम। तो बायो-सेवर्ट का नियम अगर आप नहीं जानते हैं, अगर नहीं देखे होंगे वीडियो, तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जाकर के बायो-सेवर्ट का सूत्र का निगमन देख सकते हैं। तो बायो-सेवर्ट का सूत्र क्या होता है अब यहाँ पे नी-, नीचे जो है नोट कर लेंगे। तो बायो-सेवर्ट का नियम, तो बायो-सेवर्ट का नियम क्या होता है, तो बी बराबर सूत्र होता है, बी बराबर होता है म्यू जीरो होता है अपान फोर पाई I del L sine theta बटा क्या होता है, बटा आर का स्क्वायर होता है। ये किसका सूत्र है, तो बायो सेवर्ट का नियम है। बी बराबर mu zero upon four pi I del L sine theta बटा क्या है, आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ सूत्र लिख लेंगे। दूरी का सूत्र होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय होता है। क्या होता है, चाल गुणे समय। ये आप पढ़े होंगे क्लास जो है नौ में भी है, दस में भी है। तो दूरी का सूत्र क्या होता है, चाल गुणे क्या होता है, समय होता है। और इसको बॉक्स में घेर देंगे कि हमने सूत्र कौन सा लागू किया है। दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय। तो अब यहाँ दूरी जो है क्या लिख सकते हैं, डेल एल लिख सकते हैं। चाल को किससे प्रदर्शित करेंगे, भी से, और समय को किससे प्रदर्शित करेंगे, टी से। तो भी गुणे क्या हो जाएगा, टी। यह किसका माना गया, तो डेल एल का माना गया। डेल एल का नाम क्या है, दूरी है। तो ये इसमें जो दूरी है वो क्या है, डेल एल है। अब ये इसमें जो डेल एल दिखाई दे रहा है, जो यह दूरी जो डेल एल है, इस डेल एल के स्थान पे क्या लिखेंगे, भी गुणे टी को यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे बी बराबर होगा म्यू जीरो होगा बटा हो जाएगा फोर पाई होगा, और यहाँ लिखेंगे I, del L को हटा देंगे और उसके स्थान पे क्या लिखेंगे, भी टी साइन थीटा और बटा में क्या है, बटा में आर का स्क्वायर है। तो यह यहाँ पे किसका मान रखे हैं, तो यहाँ पे जो मान रखे हैं डेल एल का मान रखे हैं, और डेल एल का मान इसमें क्या है, भी गुणे टी, मतलब चाल गुणे समय। तो यहाँ चाल गुणे समय जो है भी डेल, डेल एल को हटा दिए और उसके स्थान पे भी टी लिख दिए। अब एक सूत्र और होता है जो आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, वैद्युत धारा आई बराबर होता है आवेश बटा क्या होता है, समय होता है। मतलब आई बराबर क्या होता है, तो आई बराबर जो है क्यू बटा क्या है, टी होता है। अब इस आई को हटा देंगे और इसके स्थान पे क्या लिखेंगे, क्यू बटा क्या लिखेंगे, टी, यहाँ पर इस लिख लेंगे। तो यहाँ क्या लिखेंगे, बी बराबर होगा म्यू जीरो होगा बटा हो जाएगा फोर पाई होगा, और आई को हटा करके उसके स्थान पे क्या लिखेंगे, क्यू बटा टी। ये किसके स्थान पे लिखे हैं, आई के स्थान पे नोट कर लिए हैं। यहाँ पर इसके बाद से क्या लिखेंगे, भी टी साइन थीटा बटा क्या है, बटा में आर का स्क्वायर है। तो यहाँ पर किसको बदल दिए, यहाँ पर जो है वैद्युत धारा को क्या किया है, बदल दिए हैं। बदलने के बाद से यहाँ पे क्या है, टी से टी को क्या करेंगे, काट देंगे। अब काटने के बाद क्या बचेगा, तो बचेगा बी बराबर mu zero upon four pi, और यहाँ बचेगा भी, और यहाँ बचेगा क्यू, क्यू बचेगा क्यू भी, और यहाँ लिखेंगे साइन थीटा और बटा में क्या बचेगा, आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो यह जो सूत्र आया है यह सूत्र किसका है, तो लिख देंगे यह गतिमान आवेश के कारण जो है चुंबकीय क्षेत्र का जो है यह सूत्र है। तो समझ में आ गया होगा ये सूत्र का निगमन बहुत आसान विधि से बताया गया है, जिसे आपको तुरंत क्या हो जाए, समझ में आ जाए। तो यहाँ लिख सकते हैं यही, यही गतिमान आवेश, यही गतिमान आवेश, गतिमान आवेश के कारण, आवेश के कारण उत्पन्न, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र है। यह किसका सूत्र है, तो यही क्या है, गतिमान आवेश के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का, का सूत्र है। यहाँ नोट कर लेंगे। तो सूत्र का निगमन कैसे हुआ आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे, बहुत आसान विधि से बताया गया है। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो अब यहाँ पे एक न्यूमेरिकल के बारे में अध्ययन करेंगे। जो सूत्र अभी हम लोग पढ़े हैं उसी सूत्र पे यह न्यूमेरिकल को हल किया जाएगा। तो क्वेश्चन है एक गुणे दस के पावर माइनस दस मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर एक अल्फा कण दो गुणे दस के पावर छः मीटर प्रति सेकंड के एक समान चाल चक्कर लगा रहा है। तो वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की गणना कीजिए। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है एक गुणे दस के पावर माइनस दस मीटर त्रिज्या है। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से यहाँ नोट करेंगे कि आर का मान जो इसमें दिया गया है, आर बराबर जो दिया गया है क्या है, एक गुणे दस के पावर माइनस दस मीटर है। यह किसका मान है, तो आर का मान क्वेश्चन में दिया गया है। और दो गुणे दस के पावर छः मीटर प्रति सेकंड का एक समान जो है चाल है। तो चाल को किससे प्रदर्शित करेंगे, भी से। भी का मान क्या है, दो गुणे दस के पावर छः मीटर प्रति क्या है, सेकंड है। ये किसका मान है, तो यह जो है वेग का मान है दो गुणे दस के पावर छः मीटर प्रति सेकंड। अब यहाँ पे लिखेंगे कि एक अल्फा कण, तो अल्फा कण है तो अल्फा कण पर आवेश कितना होता है, तो अल्फा कण पर आवेश आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे तीन दशमलव दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस क्या होता है, कूलाम होता है। और उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र इसमें गणना करना है, बी बराबर जो है बी बराबर प्रश्नवाचक कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है तीन मान जो है दिया गया है, आर का मान, भी का मान और यह आवेश जो कैसे पता करेंगे, क्योंकि यह अल्फा कण है तो अल्फा कण का आवेश क्या होता है, तो तीन दशमलव दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम होता है। बी बराबर क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक है। अब यहाँ सूत्र लिखेंगे तो बी का सूत्र अभी हम लोग क्या पढ़े हैं, क्या निगमन किए हैं, बी बराबर mu zero upon four pi और क्या है, क्यू भी साइन थीटा बटा क्या है, आर का स्क्वायर है। तो अब यहाँ पे जो है कोण क्या बना है, तो वृत्ताकार केंद्र मार्ग के केंद्र पर, जब वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर जब पूछा जाएगा तो यहाँ पर थीटा बराबर आप लिख सकते हैं नब्बे अंश। थीटा का मान क्या रखेंगे, नब्बे अंश। तो इसमें मान को क्या कर लेंगे, पुट कर लेंगे, रख लेंगे। तो बी बराबर अब mu zero upon four pi का मान जो है अभ्यास में बताया गया है, क्या होता है, दस के पावर क्या होता है, माइनस सात होता है। ये किसका मान है, तो mu zero upon four pi का। आवेश का मान क्या है, तो तीन दशमलव दो गुणे दस के पावर माइनस क्या है, उन्नीस है। भी का मान क्या है, भी का मान दो गुणे दस के पावर जो है छः है। और यहाँ लिखेंगे साइन और थीटा के जगह पे क्या लिखेंगे, नब्बे अंश। बटा क्या होगा, बटा। अब यहाँ आर स्क्वायर, तो आर का मान इसमें क्या है, तो आर का मान जो है एक गुणे दस के पावर माइनस दस का क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। तो अब अगला लाइन बनेगा बी बराबर होगा। अब इसमें गुणा करेंगे तो तीन दशमलव दो का गुणा जब दो में करेंगे तो क्या हो जाएगा, छः दशमलव क्या होगा, छः दशमलव चार होगा दस के पावर। अब यहाँ पे नौ माइनस उन्नीस, माइनस नौ नहीं, माइनस उन्नीस है, माइनस सात, तो माइनस उन्नीस माइनस सात मिल करके क्या होगा, माइनस छब्बीस, छब्बीस हो गया गुणे दस के पावर क्या है, छः घात है, गुणे साइन नब्बे अंश का मान क्या है, एक है, पूरे का बटा हो जाएगा। और यहाँ एक का वर्ग करेंगे तो यहाँ एक का वर्ग क्या होगा, एक होगा। और यहाँ माइनस दस माइनस दस के पावर माइनस दस के ऊपर दो घात है, दो से इसमें गुणा कर लेंगे। जब घात के ऊपर जब घात हो तो गुणा कर लेते हैं, दस दूना क्या होगा, बीस हो जाएगा। दस के पावर क्या बनेगा, माइनस बीस हो जाएगा। अब अगला लाइन जो बनेगा बी बराबर हो जाएगा, अब छः दशमलव चार का गुणा जब एक में कर लेंगे तो क्या बनेगा, छः दशमलव चार गुणे दस के पावर छः में से किसको घटा देंगे, छब्बीस को घटा देंगे। तो छः में से छब्बीस जब घट जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस बीस हो जाएगा, बटा क्या हो जाएगा, अब दस के पावर माइनस बीस का गुणा जब एक में करेंगे तो क्या बनेगा, दस के पावर माइनस बीस रहेगा। अब दस के पावर माइनस बीस से दस के पावर माइनस बीस क्या हो जाएगा, कट जाएगा। कटने के बाद से क्या बचेगा, तो यहाँ लिख लेंगे बी बराबर बचेगा छः दशमलव चार। तो छः दशमलव चार किसका माना गया? तो चुंबकीय क्षेत्र का माना गया। इसका मात्रा क्या लिख सकते हैं? वेबर प्रति मीटर का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये किसका माना गया? बी का मान जो है छः दशमलव चार गुणे दस के, छः दशमलव चार वेबर प्रति मीटर का क्या आ गया? स्क्वायर हो गया। तो कैसे हल हुआ है? बहुत आसान है। यहाँ mu zero upon four pi का, यहाँ आवेश का, भी का और साइन नब्बे का, साइन नब्बे का मान एक होता है और यहाँ माइनस उन्नीस है, माइनस सात मिलकर के माइनस छब्बीस हो जाएगा और छः यहाँ पर है, छः में से छब्बीस घटा देंगे तो क्या बनेगा? माइनस बीस। और यहाँ हर में भी माइनस बीस है और अंश में भी जो है माइनस बीस घात दिया गया है तो दोनों क्या हो जाएगा? कट जाएगा। तो बचेगा क्या? छः दशमलव चार। तो क्या मात्रा किसका आया? वेबर प्रति मीटर का स्क्वायर आ गया। निगमन तो आसान विधि से बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पर एक वृत्ताकार जो है धारावाही कुंडली है और उसके अक्ष, अक्ष मतलब यहाँ पर यक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष, यहाँ पर तीन अक्ष है। यह जो रेखा गया है इसको यक्स अक्ष कहते हैं, इसको वाई अक्ष और यहाँ से अगर खींचना चाहें तो जेड अक्ष होगा। तो यहाँ पर जो है अक्ष के अनुदिश आपको उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र का निगमन करना है। पिछले वीडियो में कि धारावाहिक जो हमारा वृत्ताकार धारावाहिक कुंडली के केंद्र पर, केंद्र पर जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता है उसका निगमन कराया जा चुका है। तो यहाँ सबसे पहले क्या लिखेंगे कि माना पहले लिखेंगे कि माना एक वृत्ताकार कुंडली है और उसकी त्रिज्या क्या है, आर त्रिज्या है, उसमें कितने धारा बह रहा है, किसके अंदर आई एम्पियर की जो, जो है क्या है धारा बह रही है। कुंडली के केंद्र ओ से कितनी दूरी पर, यक्स दूरी पर एक उत्पन्न बिंदु P है और इस P बिंदु पर जो है उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है। तो यहाँ पर जो है यह यक्स अक्ष है तो इसको क्षैतिज कहा जाता है। क्षैतिज के लिए डी बी साइन थीटा का प्रयोग करेंगे और यह ऊपर की तरफ है तो इसलिए इसे ऊर्ध्व कहा जाता है, तो डी बी जो है कास थीटा का प्रयोग करेंगे। तो क्षैतिज के लिए डी बी साइन थीटा, ऊर्ध्व के लिए डी बी कास थीटा का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ से जो मिलाया गया है कितनी दूरी पर है, आर दूरी पर, और इसके बीच में कोण क्या बना है, थीटा कोण बना है। तो सबसे पहले जो है चित्र को पहले बनाना है। चित्र बनाने के बाद से माना को लिखना है। तो यहाँ लिखेंगे कि माना, माना एक वृत्ताकार, माना एक जो है वृत्ताकार, माने वृत्त के रूप में है, इसलिए लिखेंगे माना एक वृत्ताकार कुंडली, कुंडली, माना एक वृत्ताकार क्या है, कुंडली, जिसकी त्रिज्या, अब चित्र में देख लीजिए इसकी त्रिज्या क्या है, तो लिखेंगे जिसकी त्रिज्या, त्रिज्या क्या है, आर है, जिसकी त्रिज्या आर है, उसमें बहने वाली धारा, उसमें आ, बहने वाली धारा लिख सकते हैं या उसमें लिख देंगे आई एम्पियर, आई एम्पियर की धारा, आई एम्पियर की धारा क्या हो रही है, आई एम्पियर की धारा बह रही है, बह रही है। मतलब इस वृत्ताकार कुंडली में कितनी धारा बह रही है, तो आई एम्पियर की धारा क्या है, इसके अंदर बह रही है। कुंडली के केंद्र, अब यहाँ लिख लेंगे कुंडली के केंद्र, यहाँ से जो रहेगा ध्यान देंगे कुंडली, कुंडली या नहीं कुछ है ध्यान दीजिएगा, कुंडली के केंद्र, कुंडली के केंद्र क्या है, ओ। ये कुंडली का केंद्र क्या है, ओ है। तो यहाँ लिखेंगे कुंडली के केंद्र ओ से कितनी दूरी पर, यक्स दूरी पर, कुंडली के केंद्र से यक्स दूरी पर, यक्स दूरी पर पी बिंदु, क्या लिखेंगे, पी बिंदु, पी बिंदु पर उत्पन्न, पी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न क्या है, चुंबकीय क्षेत्र। तो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो है बी, क्या है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र जो है बी है। तो अब यहाँ तो के नीचे जो है कामा दे देंगे। इतना पहले माना को लिखना है कि माना एक वृत्ताकार कुंडली है और इस वृत्ताकार कुंडली में जो है क्या है, इसकी त्रिज्या आर है और उसमें बहने वाली धारा क्या है, आई है, और उसके केंद्र से यक्स दूरी पर एक बिंदु पी है और पी पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या है, बी है। तो अब इसके नीचे है तो लिखने के बाद से अब यहाँ लिखेंगे वी नो डैट, हम जानते हैं, हम जानते हैं किसका नियम, बायो सेवर्ट का नियम। आप सभी विद्यार्थी भी जानते होंगे कि बायो सेवर्ट का सूत्र क्या होता है। तो यहाँ लिख लेंगे बायो सेवर्ट का नियम, बायो सेवर्ट का नियम।
अगर आप नहीं जानते हैं बायो सेवर्ट का नियम तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं कि बायो सेवर्ट का नियम क्या है। तो यहाँ पे जो कोण बना है यहाँ पर थीटा है और यहाँ चुंबकीय क्षेत्र क्या लिखा गया पी बिंदु पर डी बी है। तो यहाँ लिखेंगे डी बी बराबर सूत्र क्या होगा, mu zero upon four pi I D L sine theta बटा क्या होता है आर का स्क्वायर। यह किसका सूत्र है, तो बायो सेवर्ट का जो है सूत्र है। तो डी बी बराबर mu zero upon four pi I del L sine theta बटा क्या है आर स्क्वायर। अब यहाँ पे जो कोण बन रहा है ध्यान देंगे इस चित्र में समकोण त्रिभुज है और उसके यहाँ पे ध्यान देंगे नब्बे अंश का कोण यहाँ पर बन रहा है। तो अब यहाँ लिख लेंगे थीटा बराबर नब्बे अंश। अब यहाँ थीटा पर क्या रखेंगे, नब्बे अंश जो है यहाँ पे रख लेंगे। यहाँ थीटा के जगह क्या रखेंगे, नब्बे अंश। तो जब थीटा के जगह में नब्बे अंश लिखेंगे तो क्या बनेगा, तो यहाँ लिखेंगे डी बी बराबर mu zero upon four pi I D L sine नब्बे अंश बटा में क्या है, आर का स्क्वायर है। अब अगला लाइन बनेगा डी बी बराबर हो जाएगा, डी बी बराबर क्या बनेगा, mu zero upon four pi I D L sine नब्बे अंश का मान क्या होता है, एक होता है, बटा क्या हो जाएगा आर का स्क्वायर। तो अगला लाइन बनेगा यहाँ पर डी बी बराबर आ जाएगा mu zero upon four pi I D L का गुणा एक में करेंगे तो I D L बटा क्या होगा आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो बना किसका मान निकला, डी बी का, और इसको मान लेंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ बन जाएगा समीकरण नंबर ए। तो यह किसका मान निकाल लिए, तो डी बी का मान जो है यहाँ पर निकल गया है। अब यहाँ पे अगला लाइन लिखेंगे अब, तो अब यहाँ लिख लेंगे पूरे कुंडली, जो कुंडली है वो पूरे कुंडली में, कुंडली में यक्स अक्ष, यक्स अक्ष के अनुदिश, यक्स अक्ष के क्या लिखेंगे, अनुदिश, अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र, तो यक्स अक्ष के अनुदिश जो चुंबकीय क्षेत्र है इसका सूत्र क्या बनेगा? तो यहाँ पर जो हो जाएगा यक्स अक्ष के अनुदिश चुंबकीय क्षेत्र का जो सूत्र होगा, अब यहाँ लिख लेंगे बी बराबर हो जाएगा, बी बराबर। अब यहाँ पे जो है थोड़ा सा चित्र में देख लेंगे तो चित्र में देखेंगे यह जो है यक्स अक्ष है और यक्स अक्ष पर ध्यान देंगे क्या है, डी बी साइन थीटा है। तो चित्र में क्या है, यक्स अक्ष जो बना हुआ है और यहाँ यह वाई अक्ष हो जाएगा, तो यहाँ डी बी क्या है, साइन थीटा है। तो अब यहाँ पे लिख लेंगे बी बराबर जो लिखेंगे जब, तो बी बराबर हो जाएगा समाकलन, समाकलन क्या बनेगा, डी बी साइन थीटा हो जाएगा। यक्स अक्ष पे क्या था, डी बी साइन थीटा हो जाएगा। अब यहाँ जो समीकरण एक में जो है डी बी का मान निकला है, डी बी का मान क्या निकला है, यहाँ लिखना चाहे तो लिख देंगे कि समीकरण एक में डी बी का मान निकला है म्यू जीरो अपान क्या है, फोर पाई है और क्या है I D L बटा क्या है आर का स्क्वायर है। ये किस समीकरण में है, तो समीकरण नंबर एक में यह मान निकल चुका है। तो ये समीकरण एक वाला मान जो है यहाँ पे जो नोट कर दिए हैं। अब ये डी बी को हटा देंगे और उसके स्थान पे यह मान को क्या करेंगे, पुट कर देंगे, मतलब रख देंगे। तो बी बराबर क्या होगा, समाकलन mu zero upon four pi क्या होगा I D L बटा क्या है आर का स्क्वायर और यहाँ लिखेंगे साइन थीटा हो जाएगा। तो साइन थीटा समझ में आ गया होगा, ये कहाँ से पूरा मान आया, mu zero four pi I del L बटा आर स्क्वायर, ये किसका मान है, डी बी का मान है और यहाँ साइन थीटा को नोट कर लिए। अब इसमें त्रिभुज जो बना था तो त्रिभुज क्या बना था, थोड़ा सा यहाँ त्रिभुज भी बना देते हैं। त्रिभुज कैसे बना था, यहाँ क्या था, तो यहाँ पे जो था पी था और यहाँ क्या था क्यू था और यहाँ क्या था ओ था, केंद्र था। और यह जो दूरी है यह क्या है, यक्स दूरी है और यह दूरी क्या था, आर दूरी था। चित्र में आपसे विद्यार्थी देखे हैं। और यहाँ कोण क्या बना था, थीटा कोण बना था। तो चित्र में अगर देखना चाहते हैं तो एक बार और चित्र को देख लीजिए। और यहाँ जो देखेंगे त्रिभुज जो बना हुआ है, तो यह त्रिभुज जो बना है, त्रिभुज का क्या नाम है, पी है, ओ है, क्यू है। तो इसी त्रिभुज को जो यहाँ पे बनाया गया है, तो यहाँ पे देख लेंगे ध्यान से, यह त्रिभुज क्या है, पी ओ क्यू है, यक्स है, आर है। यहाँ पे चित्र में देख लीजिए यक्स है और क्या है, आर है। अब इसमें साइन थीटा का मान निकालेंगे तो यहाँ लिखेंगे साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, तो लंब बटा क्या होता है, कर्ण होता है। लंब बटा कर्ण होता है, किसका सूत्र है, साइन का। अब यहाँ लिखेंगे साइन थीटा बराबर लंब। अब यहाँ लंब क्या है, तो यहाँ जो है यहाँ से लेकर के क्या था, आर था। तो थीटा के ठीक सामने भुजा जो है लंब होता है, आर हो गया बटा हो गया, कर्ण क्या है, तो आर है। तो यह कैपिटल और यह स्मॉल, थोड़ा सा ध्यान देंगे। साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, तो लंब बटा तो कर्ण होता है। साइन थीटा बराबर लंब का मान आर है और जो है कर्ण का मान भी क्या है, आर है। अब इस साइन के जगह पर जो है आर बटा आर को नोट कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे बी बराबर हो जाएगा समाकलन mu zero upon four pi हो जाएगा I D L बटा क्या होगा आर का स्क्वायर, साइन थीटा के जगह पर क्या लिखेंगे आर बटा आर हो जाएगा। तो ये किसका मान लिख दिए, तो साइन थीटा का मान को यहाँ पे नोट कर लीजिए। तो अब बी बराबर क्या बनेगा, समाकलन mu zero upon four pi हो जाएगा I D L R बटा, और आर स्क्वायर में जब आर का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, आर का क्यूब हो जाएगा। तो अब यहाँ पे जो है म्यू जीरो को, फोर पाई को, आई को, आर स्क्वायर को और आर को क्या करेंगे, बाहर कर लेंगे। तो बी बराबर जो है बाहर हो जाएगा तो क्या बनेगा, mu zero upon four pi I बटा क्या है आर का क्यूब, और यहाँ क्या है आर, समाकलन में क्या बचेगा डी एल हो जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा यह क्यों बाहर किए हैं, क्योंकि डी एल के सापेक्ष ही समाकलन होगा, तो इसमें एल नहीं है, इसलिए क्या कर लेंगे, इसको बाहर कर लिया जाता है। अब यहाँ एक सूत्र पढ़े होंगे आप सभी विद्यार्थी, मैथ वाले तो जानते होंगे, लेकिन बायोलॉजी वाले जो बच्चे हैं वह थोड़ा सा दिक्कत है, तो इसलिए सूत्र को याद रखिएगा। अगर डी एक्स है, समाकलन डी एक्स है तो यक्स होता है, डी वाई है तो वाई होगा, और डी एल है तो क्या बनेगा, एल होगा। तो समाकलन डी एक्स का सूत्र आप लोग याद करिएगा, डी एक्स का जो समाकलन यक्स होता है, तो इसी तरह डी एल है तो यहाँ इसका सूत्र क्या बनेगा, बी बराबर जो होगा वह mu zero upon four pi I हो जाएगा, बटा क्या है आर का क्यूब है, और यहाँ आर है, और यहाँ जो है डी एल हट जाएगा, डी एल का समाकलन क्या होगा, एल होगा, मतलब ये लंबाई हो गया। तो ये लंबाई किसका लंबाई है, तो वृत्ताकार कुंडली का लंबाई है, और वृत्त का जो लंबाई होता है वह किसके बराबर होता है, परिधि के बराबर होता है। तो यहाँ लिख सकते हैं लंबाई किसके बराबर कर सकते हैं, परिधि, क्योंकि वृत्त का जो लंबाई किसके बराबर हो जाता है, परिधि। आपका परिधि जैसे मान लीजिए वृत्त गोल होता है तो गोल का जो लंबाई, गोले का लंबाई क्या होगा, वो परिधि के बराबर होता है। तो परिधि का सूत्र क्या होता है, तो परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. तो वृत्त का त्रिज्या क्या था, आर था, तो यहाँ लिख लेंगे टू पाई आर. तो अब यल को हटा देंगे और इसके स्थान पे क्या लिखेंगे, टू पाई आर यहाँ पे नोट कर लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे बी बराबर हो जाएगा म्यू जीरो हो जाएगा बटा हो जाएगा फोर पाई हो जाएगा आई हो जाएगा आर हो जाएगा बटा हो जाएगा आर का क्यूब होगा बटा गुणे हो गया, और यल के जगह पे क्या लिखेंगे, टू पाई आर नोट कर लेंगे। ये किसका मान है, तो परिधि का मान है। अब यहाँ पे जो कटने वाला रहेगा कट जाएगा। दो से जो है दो को काट देंगे, यहाँ पर दो दूना चार हो गया, पाई से पाई को काट देंगे। काटने के बाद क्या बचेगा अब यहाँ नोट कर लेंगे। तो b बराबर क्या बचेगा, म्यू जीरो बचेगा, बटा बचेगा, टू बचेगा, आई बचेगा और आर में जब आर का गुणा करेंगे तो आर का स्क्वायर बचेगा बटा और नीचे क्या बचेगा, आर का क्यूब बचेगा। तो आर के ऊपर तीन घात हो गया। अब यहाँ पे जो है, अब एक त्रिभुज जो बना है ऊपर देख लीजिए, इस त्रिभुज में ध्यान से देखिए, इस त्रिभुज में यहाँ पे जो बना हुआ है त्रिभुज का नाम क्या है, पी पी क्यू ओ या पी ओ क्यू भी लिख सकते हैं। इसमें कर्ण का, कर्ण बराबर सूत्र क्या होता है, तो कर्ण बराबर होगा लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग जो होता है। तो अब यहाँ पहले जो है इस त्रिभुज का यहाँ नाम लिख लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे त्रिभुज का नाम हो गया पी क्यू ओ में हम लोग चल रहे हैं और यहाँ सूत्र होता है कर्ण बराबर, आप लोग पढ़े होंगे, कर्ण बराबर होता है अंडर रूट क्या होता है, लंब का वर्ग प्लस क्या होता है, आधार का जो है आधार का वर्ग होता है। लंब का वर्ग प्लस क्या होता है, आधार का वर्ग होता है। तो कर्ण क्या है, तो चित्र में कर्ण क्या था, आर था। अंडर रूट लंब क्या है, तो लंब जो है आर का वर्ग है और आधार क्या है, यक्स का वर्ग है। तो यहाँ लिखेंगे आर बराबर, अगर इसका अंडर रूट हटा दें तो क्या बनेगा, आर का स्क्वायर प्लस यक्स का स्क्वायर का पावर क्या होगा, एक बटा दो। जब अंडर रूट हटाते हैं तो कर्ण, ये जो अंडर रूट का मान क्या होता है, एक बटा दो होता है। तो यह कौन से त्रिभुज का प्रयोग किए, त्रिभुज पी क्यू ओ में जब प्रयोग किए, कर्ण बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, आर का वर्ग प्लस यक्स का वर्ग हो जाएगा। जब ये अंडर रूट हटेगा तो एक बटा दो हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, बी बराबर हो जाएगा म्यू जीरो हो जाएगा, बटा हो जाएगा, टू हो जाएगा, आई हो जाएगा, आर का स्क्वायर हो जाएगा, बटा हो जाएगा और आर का तीन घात जो है इसके जगह पे यह मान को क्या करेंगे, रख लेंगे। तो क्या लिखेंगे, आर का स्क्वायर प्लस यक्स का स्क्वायर का पावर क्या है, तो यहाँ तीन है और यहाँ क्या है, एक बटा दो है। तो यहाँ पर जब तीन घात है और एक बटा दो घात है तो क्या लिखेंगे, तीन गुणे एक बटा दो। तो यहाँ किसका मान रखे हैं, आर का मान को रख लिया गया है। अब अगला लाइन जो बनेगा बी बराबर क्या बनेगा, mu zero upon two I R का स्क्वायर बटा और यहाँ लिख देंगे आर का वर्ग प्लस यक्स का वर्ग का पावर तीन एक नम तीन, तो तीन बटा दो। यह जो सूत्र आ गया यह किसका सूत्र है? तो धारावाही कुंडली, धारा जो वृत्ताकार धारावाही कुंडली के अक्ष के अनुदिश उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का यह सूत्र है। तो B बराबर क्या आया? Mu zero upon two I R का स्क्वायर कोष्टक में R square plus X square का पावर क्या है? तीन बटा दो है। तो यह सूत्र आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर यदि पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।